Hello Friends, इस वीडियो में देखेंगे टाइल्स के बारे में जो कि premium quality टाइल्स, standard टाइल्स और commercial टाइल्स जो कि तीन नाम से जानते हैं Friends Market में, even उसको एक और नाम भी देते हैं first quality टाइल्स, second quality और third quality टाइल्स भी बोलते हैं इन टाइल्स के वेरिशन्त क्या होते है और किस तरह इसको पैचानना चाहिए कि यह फस्ट क्वालिटी है यह सेकंड क्वालिटी है धर्ड क्वालिटी है तो कि मार्केट में इसी तरह धोका देते हैं कि सेकंड क्वालिटी टाइल्स को भी फस्ट क्वालिटी टाइल्स बोलक को कहां पर इंस्टाल करना चाहिए और एंड आप दे वीडियो में हम तम रूल देंगे कि किस तरह सैंड और सिमेंट का क्वांटिटी क्वांटिटी करना चाहिए इसे पहले ये बता दू कि प्रीमियम क्वांटिटी टाइल में भी थोड़े से डिफेट्स होते हैं जिसको माइनर डिफेट्स कहते हैं जो कि टॉलरेंस के अंदर कवर किया जाता है तो हर टाइल जो भी कमपनी की टाइल आप खरीदे हैं तो उसका एक स्पेसिफिकेशन होता है जिसमें टॉलरेंस का एक कॉलम होता है उसके स्पेसिफिकेशन के इस ताइल को मैनफेक्चर किया गया है फरेंस फर्ष्ट पॉइंट में आप चेक करेंगे विज्वल डिफेट्स जब भी आप एक बॉक्स ओपन करते हैं तो उसमें जितने भी टाइल होते हैं अप प्लेस करने से पहले चेक करते हैं तो उसमें किसी तरह के कॉर्णर या एड्जेस का डामेज नहीं होना चाहिए जो टाइल के टॉप सर्फेस होते हैं उसमें किसी तरह के क्रैक्स या स्क्रैचेस नहीं होना चाहिए उसके साथ साथ ये भी चेक करना चाहिए कि टॉप में जो कोटिंग होता है उसमें किसी तरह का डिफेक्स नहीं होना चाहिए second point में checkering difference shade variation जो कि premium quality tiles में नहीं होना चाहिए और friends एक बात ध्यान में रखेए tiles लेने से पहले या order करने से पहले आपका जितना भी requirement है project का उस चीज़ को पहले देख लेगी material availability है या नहीं क्योंकि different kinds of batching जो होते हैं उसकी वज़े से एक problem main issue जो raise होता है shade variation सो इस तरह के problems overcome करने के लिए आप पहले चेक करना चाहिए जितना भी आपका project requirement है tiles का उस चीज़ का material availability है या नहीं third point में आप चेक करना चाहिए misprint so friends lot में इसको manufacture किया जाता है उसमें misprints होते हैं friends लेकिन premium quality tiles में इस तरह के misprint वाले petals नहीं होना चाहिए fourth point में चेक करेंगे pin holes जो की premium quality tiles में नहीं होना चाहिए friends आप जो भी tiles error कर रहे हैं उसको सहे तरह से inspection करना चाहिए और confirm कर लेना चाहिए कि इस तरह के difference नहीं है fifth point में आप चेक करेंगे surface cracks जो की friends premium quality details पे किसी तरह के surface cracks identify नहीं होना चाहिए sixth important point है leaping जैसे आप screen पे देख रहे friends इसको leaping कहते हैं इस तरह leaping अगर आप premium quality details पे identify कर रहे हैं तो आप जो भी manufacture है उसके specification के हिसाब साथ री चेक करना चाहिए कि within tolerance है या नहीं अगर tolerance के अंडर नहीं है तो इसको second quality या third quality कह सकते है seventh point में आप चेक करेंगे size variation length और width के साथ साथ आप diagonal भी चेक करना चाहिए friends अगर किसी तरह का variation आप notify कर रहे हैं तो premium quality details के tolerance specification उसके साथ match करके चेक करना चाहिए कि within tolerance है या नहीं अगर किसी supplier ने आपके साथ scam किया या cheating किया जैसे कि आप premium quality details के payment क्या दिये लेकिन आपके side पे आ गया second quality details जो के standard quality details होते है इस तरह के situation पे आप क्या करना चाहिए कि इस तरह का आप उस पर action लेना चाहिए firstly अप knowledge रखना चाहिए कि consumer protection ad CPA 1986 के बारे में जो कि companies जो होते हैं जो कि main manufacture companies होते हैं second या third quality products को अगर किसी तरह का quality complaints अप करते हैं तो entertain नहीं करते हैं लेकिन premium quality details के बारे में अगर किसी तरह का quality complaints अप कर रहे हैं तो इसको serious action लेते हैं जिसका हो सकता है आपको replacement करेंगे या फि तो इस consumer protection ad के बारे में आप सही तरह से जानकार ही रखना चाहिए और आप जो भी district के होते हैं या जो भी state के होते हैं आपके locality में consumer protection ad की office होती है friends जहां पे आप complaint दर्ज कर सकते हैं with proofs के साथ किस तरह का आपके साथ धोका दिया गया है जो भी bills होते हैं जिस तरह का defects अप आप identify करते हैं tiles पे इन सारे pictures लें और इस चीज़ को एक file कर रहें friends और complain कर सकते हैं इन प्रूफ के साथ so friends second और third quality details को कहां पे install करना चाहिए यह है आपके mind पे question आएगा friends so इस वीडियो में इस चीज़ को भी हम clarify करतेंगे जितने भी covered areas होते हैं जैस तरह के बिट के below होते हैं friends जहां पे carpet के below आप install कर सकते हैं friends office, banks, hospital lobbies होते हैं जहां पे chairs या फिर carpet के bottom में आप install कर सकते हैं so friends sand और cement का quantity किस तरह calculate करना चाहिए जोकि 100 square feet area के लिए आपको 3 to 4 bags of cement के सेमाल होता है friends और sand 12 to 13 cubic feet कर सकते हैं झाल कर दो झाल कर बेंग झाल